हिमाचल प्रदेश में बीते 24 घंटे से मौसम मेहरबान हुआ है। शिमला में अच्छी बर्फबारी देखने को मिली है। हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश और बर्फबारी जारी है। लगातार 24 घंटे से रुक रुक कर प्रदेश भर की ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फ गिर रही है, जबकि अन्य इलाकों में बारिश हो रही है। प्रदेश में बारिश बर्फबारी के चलते अब बड़े पैमाने पर सड़क, बिजली और यातायात सेवाओं पर असर पड़ रहा है। प्रदेश में भारी बारिश के चलते छह नेशनल हाईवे सहित 241 सड़कें बंद हो गई है। साथ ही 677 ट्रांसफर ठप पड़ गए हैं। चंबा के पांगी, शिमला के नारकंडा, मनाली के हमटा और Atal Tunnel के पास एक फीट से अधिक बर्फ अब तक गिर चुकी है। लगातार बर्फबारी का दौर लाहौल घाटी में भी जारी है। मौसम विभाग के शिमला केंद्र ने गुरुवार सुबह बुलेटिन जारी किया है। इनमें शिमला के चिरंगांव में करीब दो फीट बर्फबारी हुई है। इसी तरह मनाली के कोठी में डेढ़ फीट से अधिक, लाहौली के कुकुमसेरी में आधा फीट, खदाराला के 18 फीट, संगाला वैली में 16 फीट। इसी तरह मनाली के कोठी में डेढ़ फीट से अधिक, लाहौल के कुकुमसेरी में आधा फीट, खदाराला में 18 फीट, संगाला वैली में 16 सेंटीमीटर, कोकसर में 16 सेंटीमीटर, सिलारू में आधा फीट बर्फबारी दर्ज हुई है। इसी तरह नारकंडा में एक फीट के करीब बर्फ गिरी है और सड़क मार्ग बाधित हुआ है। चंबा के सलूनी में 12 एम बारिश, पहोर में 17, भुंटर में 32 एम, कांगड़ा में 23 एम और रोहड़ू में 40 एमएम बरसात दर्ज हुई है। हिमाचल प्रदेश में मौसम विभाग ने गुरुवार के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। हिमाचल प्रदेश में 2 फरवरी को मौसम साफ रहेगा, लेकिन वहीं 3 और 4 फरवरी को फिर से येलो अलर्ट जारी किया है और बारिश बर्फबारी के आसार जताए गए हैं।